Hello everyone, welcome to English expo with Vishal. तो आप सभी का स्वागत है newspaper सेशन में। और चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा newspaper. और आज जो हम editorial डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारा संपादकीय होता है जिसको हम डिस्कस करते हैं इस एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से या जीएस पर्सपेक्टिव से, करंट अफेयर्स के इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम जो डिस्कस करते हैं, तो वो है आज जो केस है कौन सा है ना, एनरिका लेक्सी केस है, नाम क्या है उसका, है एनरिका लेक्सी, इसके ऊपर बेस्ड है। अब ये एनरिका लेक्सी क्या है वहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे, है ना। और ये मैं थोड़ा सा बता दूँ ये केस किसके ऊपर है, जो इटालियन मरीन्स हैं जिन्होंने दो इंडियन को मीन्स शूट कर दिया था केरला के पास में, तो उसके ऊपर बेस था। अभी उसका निर्णय आया है, फाइनली वो जो केस है वो क्लोज़ कर दिया गया, उसको लेकर के है। तो हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में बहुत सारे वोकैब्स और, और भी सारी चीज़ें जानने को हमको मिलेंगी। तो चलिए पहले हम कवर करते हैं अपनी न्यूज़। और साथ ही मैं बता दें कि आपको मैंने बहुत ट्राई किया कि जो बीच बीच में आपको आवाज़ सुनाई पड़ती है फ्रॉक की, मेढक की, है ना, तो उसके लिए मीन्स मुझे दुख है कि आपको फिर से सुनने को मिल सकती है, हो सकता है क्योंकि वो जब मैं बोलता हूँ तो वो भी बोलना स्टार्ट करती है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब नेचर ने बनाया तो किसी अब कुछ कर नहीं सकते उसमें, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो हमारी पहली न्यूज़ है वो है, कल भी हमने देखा था और आज भी आ रही है कि कल केस क्या आया था कि जो दिल्ली राइट्स हैं, दंगे जो हुए थे उनमें कई लोगों को बेल मिली थी। तो उसी के चलते फिर से आया है क्या कि Delhi police move Supreme Court against bail to three students in riots case. अब मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये है कि ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए कि दिल्ली पुलिस लिखा है तो उसके बाद मूव्स नहीं लिखा उसने, मूव लिखा हुआ है। तो इसका सीधा मतलब क्या है, जो पुलिस होता है वो क्या है, ये प्लूरल में आता है, सिंगुलर में नहीं आता। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अब दिल्ली लिखा तो दिल्ली पुलिस का मतलब कि दिल्ली यहाँ पर यह है एडजेक्टिव का काम कर रहा है। कौन सा एडजेक्टिव का काम करेगा, है ना। देखो अभी मीन्स वो फ्रॉक बोला भी है ना, हाँ, तो बीच बीच में वो अप्रूवल देता रहता है कि हाँ ठीक, उसको भी चीज़ें समझ में आ रही हैं ना। तो अगर आपको भी समझ में आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में आंसर कर सकते हैं। तो Delhi police move Supreme Court against bail, है ना, कि जो दिल्ली पुलिस है वो अब कहाँ सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा दरवाज़ा खटखटाया है किसके लिए, जो तीन स्टूडेंट थे जो दंगे हुए थे दिल्ली में उसको लेकर के। और साथ ही में बोला है कि दिल्ली पुलिस ने कि जो हाई कोर्ट है दिल्ली का वो अपनी क्या इंसाइट है ना वो खो चुका है, वो चीज़ों को जो इसमें इशू है मुद्दा है वो देख नहीं रहा, क्योंकि इसमें एंगल कौन सा लगाया जा रहा है कि दिल्ली पुलिस बोल रही है कि इसमें टेररिस्ट एक्टिविटीज़ वाला है ना एंगल ये है, और जो दिल्ली कोर्ट देख नहीं पा रहा है इसको लेकर के बोला गया है। और ये हाँ, इनके ऊपर केस कौन सा लगा था, यूएनपीए लगा था। मैं फिर से बता दूँ यूएनपीए, तो यूएनपीए होता क्या जो आपको दिख रहा है, है ना, इसका फुल फॉर्म होता है Unlawful activities prevention act, unlawful activities prevention act है, है ना, जिसके ऊपर लगेगा तो ये केस चल सकते हैं ना। तो चलिए आगे देखते हैं हम न्यूज़। जो एक फिर न्यूज़ आ रही है कोरोना वायरस से जुड़ी हुई है, तो जो केस आजकल आ रहा है वो आ रहा है एक्सेस डेथ का, है ना, कि कोरोना वायरस के केसेस कम है लेकिन बाकी डेथ्स ज़्यादा हो रही हैं। तो बोला क्या कि excess deaths in Tamil Nadu over 4 times official COVID nineteen tally. जो ऑफिशियल कोविड नाइन्टीन की जो टैली है उससे 4 गुना जो केसेस हैं कि इसमें तमिलनाडु में, है ना, देखने को मैं एक्सेस डेथ वाले मिले हैं। तो एक्सेस, एक्सेस डेथ का मतलब यहाँ पर क्या है कि हम इसके ऊपर एक आर्टिकल भी डिस्कस कर चुके हैं जिसमें हमने ये बताया था कि जो एक्सेस डेथ होती है वो कोरोना वायरस को छोड़ दी जाती है, है ना, बाकी की जो डेथ हुई हैं और जुड़ी हुई हुई हैं एक तरह से किससे, कोरोना वायरस से, उनको काउंट नहीं किया गया है, लेकिन उनका संबंध किससे है, कोरोना वायरस से है, है ना, तो उसको गिना नहीं गया, उसको लेकर के बोला गया है। एक और न्यूज़ है जो कि किससे जुड़ी हुई है, ट्विटर से। तो UP police book Twitter news portal journalist, है ना, कि जो the wire थे जो जुड़े हुए हैं किसके, ट्विटर के लिए काम करते हैं, और ये the wire बहुत ही बायस्ड है, है ना, कि ये एक तरह से आप बोल सकते हैं कि आ, जो बेसिकली अगर बात करें हम, है ना, तो एक फेवर में एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को लेकर के चलता है ना, तो ये चीज़ें थोड़ा सा आ, अच्छी नहीं हैं। तो इसको लेकर के क्या हुआ है कि जर्नलिस्ट को बुक किया गया है और किसके ऊपर इसमें एंगल कौन सा ढूंढा गया है, कम्युनल एंगल, संप्रदाय वाला एंगल, हिंदू और मुस्लिम वाले एंगल को मिला करके रखा गया, इस वजह से ये बुक किया गया। नेक्स्ट अगर देखिए तो soon drones might ferry vaccine, है ना, अब ये बड़ी अच्छी खबर है हमारे लिए कि टेक्नोलॉजी का हम अच्छा इस्तेमाल कर पा रहे हैं। तो जिसमें क्या बोला गया है कि सून, जल्द ही, है ना, कि अच्छा जब सून हम लगाते तो हम आगे की बात करते हैं, वर्तमान में जब होते हैं तो जब अगर ये वर्तमान की मान लो ये लाइन है, इसके पहले हम जाएंगे तो हम अर्ली का इस्तेमाल करते हैं और आगे कोई चीज़ होने वाली होती है तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, सून का इस्तेमाल करते हैं। तो सून जल्द ही ड्रोन्स माइट फेरी वैक्सीन्स, तो शायद हो सकता है कि जो वैक्सीन्स को लेकर चाहे कौन, ड्रोन्स, है ना, और फेरी क्या होता है, फेरी का मतलब होता है ढोना, लेकर जाना, तो वैक्सीन को ले जाने के लिए ड्रोन्स का हो सकता है इस्तेमाल किया जाए। और जो मिथुन है ना, जो बंगाली में बोलें तो सभी लोग मिथुन दादा बोलते हैं ना, तो उनसे क्वेश्चंस किए गए हैं किसको लेकर के कि पोल स्पीच इन्होंने जो दी थी, बीजेपी में शामिल हुए तो उन्होंने बीजेपी को ले के मंच पर जाकर के बोला था, तो इनके ऊपर केस कौन सा लगा है, इन्फ्लेमेटरी। इन्फ्लेमेटरी का मतलब क्या होता है, है ना, पेटिशनर फ्लैग्स, फ्लैग्स का मतलब है कि उसने बोला है, इंगित किया है क्या कि इन्फ्लेमेटरी कंटेंट जो इन्होंने बोला था वो भड़काऊ भाषण था, इसके वजह से, है ना, तो ये बोला गया है। और साथ ही में किसानों के लिए बहुत अच्छी खबर है, वो खबर क्या है कि कैबिनेट का जो पैनल है उसने अप्रूव किया है क्या, एडिशनल फर्टिलाइज़र सब्सिडी। तो सबसे बड़ी बात जो होती है कि खरीफ की बुआई होने वाली है और खरीफ की बुआई में जो फर्टिलाइज़र है, खाद है, उसका इस्तेमाल किया जाता है बहुत ज़्यादा। तो जो यूरिया हो गया है ना, मीन्स सल्फेट हो गया और भी फास्फोरस हो गया, इनके ऊपर क्या है कि बहुत ज़्यादा सब्सिडी दी गई है, लगभग one forty, one hundred forty percent की है ना, one, one four zero percent की लगभग दी गई है, कितनी छूट एक तरह से सब्सिडी मिली है। तो ये थी आज की हमारी न्यूज़। अब चलते हैं हम अपने editorial की तरफ और देखेंगे, जैसा मैंने डिस्कस अभी आपको स्टार्टिंग में बताया कि एनरिका लेक्सी से जुड़ा हुआ एक केस है, जिसमें मैं डिटेल में आपको पहले स्टोरी बताऊंगा, उसके बाद हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे इंग्लिश पर्सपेक्टिव से, और साथ ही में सीखेंगे नए बहुत सारे वर्ड्स और रिलेशंस कैसे होते हैं ना, मेंटेन किए जाते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उन चीज़ों को भी हम सीखने वाले हैं, है ना। तो चलिए, क्लोजर, क्लोजर का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ का समापन, किसी को बंद कर देना, अंत, किसी का अंत कर देना, किसी भी केस वगैरह यहाँ पर बात की गई है। कॉम्पनसेशन, कॉम्पनसेशन का मतलब क्या होता है कि ये होता है कि क्षतिपूर्ति करना, नुकसान के लिए भरपाई करना, है ना, या मुआवजा बोल सकते हैं हम इसको। तो मुआवजा के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो केस का बंद होना और साथ ही में क्या देना, मुआवजा मिलना, ये इसका टाइटल रखा गया है। करें कि अब मैं थोड़ा जो ये सब हेडलाइन है इसको पढ़ दूँ, उसके बाद हम चलते हैं। Legal steps must go hand in hand, hand in go hand in hand का मतलब साथ साथ में चलना। तो कह रहे लीगल स्टेप्स की ज़रूरत है कि जो वैधानिक एकदम कानूनी तरीके वाले जो स्टेप हैं वो साथ साथ में चलना चाहिए। किसके साथ? विद डिप्लोमेसी। डिप्लोमेसी का मतलब क्या होता है, जो एक तरह से दो देशों के बीच में जो राजनीतिक संबंध होते हैं उनको डिप्लोमेसी बोला जाता है। तो कह रहे कि डिप्लोमेसी के साथ साथ लीगल जो कानूनी कार्रवाई है वो साथ साथ में जब चलेगी तो हम अवॉइड कर सकते हैं क्या एनरिका लेक्सी रिपीट, कि जो एनरिका लेक्सी जो केस हुआ है इस तरह दोबारा ना हो, है ना। तो इसके लिए हमको ज़रूरी होगा कि हम क्या करें, लीगल स्टेप और डिप्लोमेसी दोनों साथ साथ में चलें, तभी सारी चीज़ें ये हो सकती है। अब ये एनलिका सॉरी एनरिका लेक्सी है क्या, ये बेसिकली नाम है बोट का, जो कि चली 2012 में, है ना। 2012 में कहाँ से चली कि अगर बात करें सिंगापुर से, है ना। और इट-, इटाली की बोट थी, 2012 में चलती सिंगापुर से, और सिंगापुर से चलने के बाद इसका मेन टारगेट था कहाँ पर पहुँचना, इसको ले जाना था इजिप्ट में, कहाँ पर, है ना, इजिप्ट में लेके जाना था। लेकिन वो इंडियन ओशन में यहाँ पर पड़ता है हमारा इंडियन ओशन, है ना, जो ये यहाँ से ये क्रॉस करते हैं, कोच्चि के पास में होते हैं। और लगभग अगर बात करें तो ये चौबीस सॉरी बीस, अ, एग्जैक्ट जो डिस्टेंस थी वो थी 20.8 नॉटिकल माइल्स थी, है ना, वो उसकी रेंज में आते हैं। और एक बोट थी जिसका नाम था एंटोनी, है ना, सेंट एंटोनी, हाँ एंटोनी बोट का नेम था, उसके ऊपर दो मछुआरे थे इंडिया के, है ना। और ये जो बोट थी जहाँ सिंगापुर से आ रही थी, इटाली बेस्ड बोट थी, शिप थी एक तरह से, है ना। तो इसने क्या किया, गोली चलाई और दो लोग मारे गए, कहाँ के, केरला के रहने वाले थे। और उसी को लेकर के जब इंडियन को कोस्ट गार्ड को पता चला, उन्होंने क्या किया, उस बोट को वहाँ से अपने यहाँ लेके आए और उनको अरेस्ट किया गया, है ना। उन्हीं के ऊपर केस चला और 2012 में केस स्टार्ट हुआ और उनके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग की बात कुछ तय नहीं हो पाई, क्योंकि जो इंटरनेशनल सी है उसके लेकर के कुछ अगर देखा जाए तो जो एकदम मैं पूरा डिटेल में बोलूँ तो इंडिया की जहाँ से बाउंड्री है उससे समुद्र में कितना 12 यानी कि 12 नॉटिकल माइल्स तक टेरिटोरियल जो क्षेत्र रहता है, है ना, क्या रहता है, टेरिटोरियल क्षेत्र रहता है, एकदम लीगल वाला क्षेत्र। वहाँ पर पाओगे तो तुरंत आपको कार्रवाई होगी इंडिया के हिसाब से, है ना। 12 नॉटिकल माइल्स और बढ़ जाएंगे तो हो जाता है कॉन्टोगस, ऐसे करके वर्ड यूज़ किया जाता है, कॉन्टोगस क्षेत्र आ जाता है, जहाँ पर क्या हो जाता है कि वो आएगा आपके ही क्षेत्र में, है ना, लेकिन थोड़ा सा प्रभाव वो इंडिया के कानून उस पर नहीं चलेंगे बल्कि इंटरनेशनल वाले चलेंगे, लेकिन आपके हिसाब से, है ना। तो ये टोटल था। तो जो ट्वेंटी पॉइंट एट नॉटिकल माइल्स है वो किसके अंडर में आता है, ये आता है कि 24 वाले, यानी कि मीन्स कॉन्टैक्ट कॉन्टैगुअस एक वर्ड आएगा, मैं बता दूंगा कहाँ पर है वो, है ना। तो कॉन्टैगुअस वाले क्षेत्र में आ जाता है, इस वजह से कि इंडिया चाहता था कि उनके, उन्होंने शूट किया, इस वजह से उनको फांसी की सज़ा मिले, मतलब कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग चले। इटली में ऐसा कुछ प्रावधान है नहीं, तो इसलिए इटली के लोग बहुत ज़्यादा चिंतित थे, बोले कि ऐसा हम होने नहीं देंगे। तो इंडिया इनको वापस कर नहीं रहा था, बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाए जाने की वजह से बोला गया कि इनको वो दो जो दोनों लोग थे बोले कि हमको आ, क्या मनाना है, है ना, कि न्यू ईयर मनाना है और क्रिसमस मनाना है, इसके चलते मुझे घर जाना है, तो इनको घर भेज दिया गया। लेकिन इटली ने इनको वापस भेज, भेजने से मना कर दिया गया अगर इनके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग, प्रोसीडिंग चलेगी तो। तो हुआ क्या, बट तो ये बोला गया कि ठीक है, क्रिमिनल प्रोसीडिंग को लेकर के किसी भी तरह से प्रेशर बना करके इनको फिर वापस लाया गया, लेकिन बोला गया इनको जेल में नहीं रखा जाएगा। दो लोग जिन्होंने शूट किया था इनको कहाँ रखा गया कि वहाँ के दूतावास में, मतलब कि इटली का जो दूतावास इंडिया में है वहाँ पर इनको रखा गया है ना। हाँ, तो वहीं पर वो काम करने लगे। अभी जा कर के वो केस सुलटा है जिसमें 10 करोड़ रुपए का मुआवजा दिया गया है और इंडिया की तरफ से केस क्लोज होने की बात की गई है, जिसमें से 4 करोड़ दो लोग मारे गए तो 4-4 करोड़ एक एक लोगों को मिलेगा और 2 करोड़ बोर्ड को मिलेगा। ये कॉम्पेंसेशन हुआ है, है ना। अब जरा हम अपने इंग्लिश पर्सपेक्टिव से इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो देखते हैं कि क्या है ना, कि हालांकि वीडियो थोड़ा सा बड़ी हो जाएगी लेकिन ट्राई करेंगे शॉर्ट हो जाए। Nine years after two, nine years मतलब कि क्या है कि नौ साल हो गए, मतलब सीधा ट्वेंटी ट्वेंटी वन से नौ, नाइन माइनस करेंगे तो ट्वेल्व में पहुंचेंगे। तो nine years after two Italian marines है ना, shot dead two fisherman of the Kerala coast है ना, under the belief that they were pirates है ना, कि कॉमा यहाँ तक पहले हम देख लेते कॉमा तक, अच्छा पढ़ लेते हैं आगे। The criminal proceedings against them are set to be formally closed है ना। तो अब इन्होंने ये बताया है, कह रहे कि जो नौ साल पहले दो इटालियन, इटालियन मरीन्स थे जिन्होंने शॉट डेड किया किसको, दो फिशरमैन को, कहाँ कहाँ पर किया, जो केरला की जो कॉस्ट थी मतलब जो किनारा था उससे दूर है ना, कितने मैंने बताया twenty point eight nautical miles है ना, वहाँ पर उन्होंने शूट किया। अंडर द बिलीफ, इस मत से, इस उनके विश्वास उनको ये था जिन्होंने शूट किया, देवर पायरेट्स, देवर मतलब कि जो इंडियन बोट्स पर सवार थे है ना, एंटोनी पर जो बोट का नेम था उसके ऊपर जो सवार थे, उनको ये लगा कि ये क्या है, पायरेट्स हैं, लुटेरे हैं। दो हज़ार बारह के टाइम पर क्या होता था कि जो स-, जो सॉरी अरब सागर था वहाँ पर क्या होते थे, लुटेरे हुआ करते थे। तो इस डर से इन्होंने उनको शूट कर दिया, ये उनका मानना है, है ना। अब क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स अगर बात करें, criminal proceedings against them are set to be formally closed. तो अगर आप देखो इसका ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर, तो ये है कहाँ, ये है इस सेंटेंस की मेन वर्ब है ना, set to be formally closed है ना, ये यहाँ से इतना आपका पोर्शन है, बाकी का देम तक और यहाँ से लगाकर पूरा का पूरा सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल किया गया है। अब इसमें पूरी की क्लॉज आई है, मैंने आपको बताया नाउन क्लॉज है, और नाउन क्लॉज किसका, नाउन का ही काम करती है, है ना। तो कह रहे हैं कि आठ साल हो, नौ साल, हाँ नौ साल हो गए हैं जब दो इटालियन मरीन्स ने क्या किया, दो केरला बेस्ड है ना, मरीन केरला बेस्ड जो दो पर्सन थे उनको शूट किया। अब उन किस संदेह से कि वो क्या थे, लुटेरे थे, पायरेट्स थे, है ना। तो बोला गया कि उनके खिलाफ अब क्रिमिनल प्रोसीडिंग क्लोज हो गई है। आगे द हाँ supreme court, just wait a minute, हाँ the supreme court of India, मतलब क्या जो भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है, आप उच्च उच्चतम न्यायालय है, है ना, हैज़ ऑर्डर, उसने ऑर्डर किया है that the criminal trial against them be stopped, कि उनके खिलाफ जो क्रिमिनल ट्रायल है, मतलब जो एक तरह से जो अपराधी वाली गतिविधियां हैं, जो प्रोसीडिंग उनके खिलाफ होनी थी, वो क्या होंगी, अब क्लोज्ड हो गई, यानी रोकनी चाहिए। और after Italy deposited compensation of ten crore, है ना, कि कितने दस करोड़ रुपए का कॉम्पेंसेशन जो मुआवजा है उसने दे दिया है, जमा कर दिया है इसके चलते। आगे बोला गया the permanent court of arbitration, ये क्या है, एक बॉडी है, है ना। आगे उन्होंने बताया भी हुआ है, उसी के बारे में एक्सप्लेन किया है। क्या बोल रहे हैं, the permanent court of arbitration A tribunal under United Nations Convention of legal sorry law of the sea, है ना, ये किसके बारे में यहाँ से लगा करके इतना एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है किसके बारे में, ये जो the permanent court of arbitration है इसके बारे में। ये क्या है, एक यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन का है ना लॉ है, किसको बेस करके, एक बॉडी है, ट्रिब्यूनल है, प्राधिकरण है, किस किससे जुड़ा हुआ, समुद्र से जो इशू जुड़े होंगे ये सुलटाएगा। मेरा आपसे सवाल ये है कि आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है कि ये जो है ना परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ये कहाँ पर है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर करिएगा। करें कि जो परमानेंट यूनाइटेड नेशंस का जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, हैड लास्ट ईयर मतलब पिछले साल रूल्ड नियम बनाया क्या है ना, कानून दिया क्या, निर्णय दिया दैट इवन दो यहाँ तक कि India and Italy had concurrent jurisdiction to try the case, मतलब कि इंडिया और क्या है कि इटाली दोनों का समवर्ती है ना, कि समवर्ती का मतलब दोनों का अधिकार है, ज्यूरिसडिक्शन क्षेत्राधिकार है केस को लड़ने का, है ना। कॉन्करेंट अगर आपको याद हो तो जो भारतीय संविधान है उसमें दो लिस्ट, तीन लिस्ट है ना, एक यूनियन, दूसरा स्टेट और तीसरा कॉन्करेंट। कॉन्करेंट का मतलब जिसमें दोनों शामिल हों। तो करें कि यहाँ पर ज्यूरिसडिक्शन दोनों का आता है। केस के बारे में बता रहे हैं, करें कि है ना साल्वाटोर गिरोन एंड मैसिमिलियानो लैटोर, है ना, ये दोनों नाम हैं। Enjoyed immunity from Indian jurisdiction, immunity है ना, इम्यूनिटी का मतलब क्या, उन वो बचे हुए हैं एक तरह से, उन प्रतिरक्षा का काम कर रहे हैं किससे, इंडियन ज्यूरिसडिक्शन से, as they were acting on behalf of the state. किसकी वो बच किसके किस हिसाब से गए कि बिकॉज दे वर एक्टिंग, क्योंकि वो लड़ रहे थे ना, किसकी तरफ से काम कर रहे थे, बिहाफ ऑफ स्टेट, है ना, राज्य की तरफ से काम कर रहे थे, है ना, इस वजह से। हालांकि राज्य की तरफ से नहीं थे, थे वहाँ के एक तरह से कोस्ट गार्ड, एक तरह ऑफिशियल्स थे, लेकिन वो प्राइवेट बोट पर थे, सुरक्षा का काम कर रहे थे, इस वजह से वो उसी को वो सुरक्षा उनको मिल रही। The United Nations tribunal had also ruled, मतलब कि यूनाइटेड नेशंस का जो ट्रिब्यूनल है, प्राधिकरण है, उसने नियम दिया कि that Indian fishing boat Antony, S T Antony जिसका नाम था, द विक्टिम्स वर एंटाइटल्ड कॉम्पनसेशन, है ना, कि उनको क्या इंटाइटल कर दिया गया, उनके नाम कर दिया गया मुआवजे का, है ना। एज एनरिका एनरिका लेक्सी इटालियन में जो वेसल थी, है ना, नाव थी, had violated boat's right of navigation, है ना, कि उसने क्या किया था, हैड वायलेटेड उल्लंघन किया था किसका, बोट के जो अधिकार होते हैं नेविगेशन, है ना, कहाँ पर नेविगेशन, नाव को लेकर के जाना समुद्र में, खेना चलाना, under the law of sea, है ना, कि जो किस कानून के अंतर्गत, जो समुद्र का कानून होता है उसके अंतर्गत, है ना, उन्होंने उल्लंघन किया था इसके चलते। The two marines are likely to face trial in Italy. तो यही इटाली बोल रहा था कि इंडिया में प्रोसीडिंग नहीं होगी, क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होगी, बल्कि कहाँ होगी, ये प्रोसीडिंग होगी इटाली में। इटाली, इटाली का जो कोर्ट है इनको डिसाइड करेगा कि क्या इनके ऊपर सज़ा होनी चाहिए। But as far as इंडिया इज़ कंसर्न, है ना, जहाँ तक एज फॉर है, जहाँ तक इंडिया की बात है, इंडिया जो चिंतित है, जुड़ा हुआ है, the monetary compensation may have to be treated as the only available form of closure for the moment, है ना। करके राइटर के हिसाब से इंडिया के पास जो ऑप्शन है, जो चिंता का विषय, मॉनेटरी कॉम्पेंसेशन का मतलब जो मौद्रिक पैसे से जुड़ा हुआ जो मुआवजा दिया गया है, may have to be treated, treated उसी को ट्रीट किया जाना चाहिए, है ना, किसके रूप में, एक मीन्स, अ, अवेलेबल जो हमारे पास ऑप्शन है केस को क्लोज करने का, ना, बस वही हम हमारे पास बस और है, इसके अलावा कुछ और नहीं है। गिवन, गिवन मतलब हम जानते हैं जैसा कि दिया गया है, लीगल टैंजल्स, है ना, लीगल टैंजल्स, टैंजल्स का मतलब क्या होता है, आप बोल सकते हैं, अ, जो उलझन है, है ना, झड़प है, तो लीगल जो टैंजल्स हैं कहाँ कर, कहाँ करके लेकर को वेयर वी आर, हाँ यस, हाँ, ओवर ज्यूरिसडिक्शन की, ज्यूरिसडिक्शन का मतलब क्षेत्राधिकार, द लॉफुलनेस मतलब जो कानूनी, कानूनी है कि नहीं है, देयर अरेस्ट कि मतलब उनकी जो अरेस्ट है वो कानूनी है कि नहीं है, है ना, and the location of the trial की कहाँ पर इनकी ट्रायल होगा, जगह क्या रहेगी, एज वेल एज साथ ही साथ, एज वेल एज साथ ही साथ प्रोविजंस ऑफ लॉ की प्राव-, कानून के प्रावधान क्या हैं, अंडर विच जिसके अंतर्गत दे शुड बी ट्राइड, जिसके अंतर्गत उनके ऊपर केस चलेगा, है ना। लीगल अकाउंटेबिलिटी जो है मतलब कि जो कानूनी तरह से उत्तरदायित्व जो है थ्रू क्रिमिनल ट्रायल, जो आपराधिक ट्रायल है, हैड बीन रेंडर्ड, उसको कहाँ छोड़ा गया, एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, बहुत ही डिफिकल्ट रूप में, है ना, कठिन परिस्थितियों में। द लीगल एयर्स, एयर्स का मतलब क्या होता है, एच ई आई आर, है ना, H E I, H E I R S का मतलब होता है उत्तराधिकारी, है ना, कि जो लीगल कानूनी रूप से जो उत्तराधिकारी हैं किसके, टू विक्टिम्स के, है ना, वही जो मारे गए थे, आर लाइकली संभावना है टू गेट फोर करोड़ ईच, है ना, कि हर एक को चार लाख, सॉरी चार करोड़ मिलेगा। And owner of the fishing vessel, है ना, जो फिशिंग वेजल है उसको दो करोड़ मिलेगा, मतलब चार चार आठ दो दस हो जाएंगे पूरे के पूरे, है ना। ये इन्होंने बताया। आगे, आगे बता रहे हैं कि ये तो हमारा पहला पैरा हुआ, पहला पैरा में इन्होंने ये बताया कि क्या क्या चीज़ें हुई। अब आगे देखें, इन हिंडसाइट, है ना, हिंडसाइट का मतलब क्या होता है कि हम पश्च दृष्टि में देखें, मतलब कि हम दूरदर्शी अगर दृष्टि में देखें, तुरंत वाला नहीं, डिप्लोमेटिक टर्बुलेंस, डिप्लोमेटिक मतलब कि जो दो, दो देशों के बीच में जो संबंध होते हैं उसको लेकर के जो टर्बुलेंस हुआ, जो मतलब समस्या उत्पन्न हुई, टर्बुलेंस जो समस्या है, है ना, जो चीज़ें खराब हुई, द इंसिडेंट सेट ऑफ, जो इंसिडेंट की वजह से शुरू हुई, है ना, इन द अर्ली डे, शुरुआती में, मतलब जब एक केस हुआ, जब घटना हुई, उस समय जो चीज़ें, जो टर्बुलेंस हुआ, है ना, द नेशनलिस्ट पैशंस, अब दोनों देश का नेशनलिस्ट पैशन आएगा, है ना, जुनून बाहर निकल के आएगा, पैशन जुनून, है ना, नेशनलिस्ट जो राष्ट्रीय स्तर पर ज-, जम करके आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों देश चाहते थे कि दो न्याय मिले, वो चाहते थे कि मीन्स ये इन्होंने शूट किया है पायरेट्स थे, इस वजह से इटाली चाहता था कि उनके जो दो मरीन्स हैं जिन्होंने शूट किया वो किस उद्देश्य इन्होंने किया कि उनको लगता था ये डाकू हैं। इंडियन में जो पर्सपेक्टिव से कि उनको न्याय मिलना चाहिए क्योंकि मारे गए निर्दोष थे इस वजह से, तो दोनों के दोनों क्या हैं कि अपने तरीके से जो नेशनलिस्ट पैशन है, द किलिंग रेस है ना, जिसकी जो किलिंग ने खड़े किए, मच ऑफ द डिले, मतलब उसी वजह से बहुत ज़्यादा डिले हुआ। इन रिजॉल्विंग, रिजॉल्विंग सुलटाने में क्या इशू को है ना करे कुड हैव बीन अवॉइडेड, करे कि इतना ज़्यादा जो डिले हुआ इसको अवॉइड किया जा सकता था, कुड हैव लगा है, उसके बाद बीन लगा है, बी का थर्ड फॉर्म इस्तेमाल किया गया है ना, सॉरी पैसिव वॉइस में लिखा गया है, could have, could all have be avoided, मतलब कह कि इसको पूरी तरह से क्या किया जा सकता था, इसको अवॉइड किया जा सकता था, मतलब इस इतना डिले नहीं हो सकता था, मतलब नौ साल लगे इस पूरे केस को सुलझाने में। अब possible way out was to have agreed to Italy's offer of compensation and trial in its own jurisdiction. करें कि पॉसिबल जो वे था, एक संभव तरीका हमारे पास था, वो ये था कि वॉज टू हैव अग्रीड कि हम क्या हो थे कि हम सहमत हो जाते इटली का जो ऑफ़र था कॉम्पेंसेशन का, मुआवजे का, और उसका ट्रायल उसके खुद के क्षेत्राधिकार में, मतलब कि वो इटाली उनके ऊपर कोर्ट केस चलाता उसके ऊपर, है ना, उसके ऊपर हमें अग्री हो जाना चाहिए था, ये राइटर का मानना है। The very thing that came, है ना, मतलब जो, जो सबसे मेन बात थी दैट केम जो आई out of the UN tribunal ruling की, जो यूनाइटेड नेशंस के जो ट्राइब्यूनल है, है ना, परमानेंट, अ, जो कोर्ट है उसने ये फैसला दिया, है ना, वही कि उन्हीं के फेवर एक तरह से, अ, जो चाहता था इटाली वही हुआ। एट दैट टाइम उस समय मैनी इन इंडिया, इंडिया में बहुत सारे लोग बिलीव्ड माना it was an act of wanton killing, है ना, कि कई लोगों ने ये माना, वैंटन, वैंटन का मतलब होता है कि इसको अवॉइड किया जा सकता, मीन्स, अ, एक तरह से बोल सकते हैं वैंटन अकारण ही, है ना, मत जो किलिंग हुई है, है ना। While those in Italy believed the fears of piracy were genuine, लेकिन वहीं कहाँ पर जो इटाली में लोगों ने माना कि जो लोग मारे हैं वो डर था कि इसका पायरेसी का कहीं डाकू तो नहीं है, लूट लेंगे, है ना, लुटेरे तो नहीं है, तो ये भी एक जेन्युइन था, ये इटाली के लोगों को लगा। जेन्युइन का मतलब जो सही हो, कि झूठा ना हो। आगे इंडियाज एफर्ट्स, है ना, कि इंडिया के जो प्रयास थे टू असर्ट, कि कहना क्या कहना कि क्रिमिनल ज्यूरिसडिक्शन की मतलब जो आपराधिक क्षेत्राधिकार है, सक्सीडेड, है ना, इन नेशनल कोर्ट्स, और वो कहाँ पहुँच गया, नेशनल कोर्ट्स में गया। विद सुप्रीम कोर्ट रूलिंग 2013, है ना, कि 2013 में जो सुप्रीम कोर्ट ने बनाया द प्रोसिक्यूटिंग द मरीन्स, की जो मरीन्स को प्रोसिक्यूट किया जाए, who had been brought in into Indian, जिनको लाया गया था, who had been passive voice में लिखा गया है, है ना, who had been brought, verb की थर्ड फॉर्म आई है, जिनको लाया गया था कहाँ, इंडियन वाटर्स, मतलब कि इंडियन वाटर्स का मतलब कि जो पर्टिकुलर क्षेत्र है जो इंडिया का जो समुद्र है भारत के क्षेत्र में आता है उसको इंडियन वाटर, वाटर का मतलब पानी होता है, वाटर का मतलब समुद्र होता है। तो जो भारत वाला जो क्षेत्र है पानी का, है उसकी बात कर रहे हैं। फ्रॉम द कॉन्टैगुअस जोन, हाँ देखो वही आ गया कॉन्टैगुअस जोन। दो जोन होते हैं, एक टेरिटोरियल जोन होता है, टेरिटोरियल जोन इंडिया के क्षेत्राधिकार में ही आता है, उस वो इंडिया के हिसाब से कानून वहाँ पर चलेगा, जो कि होता है बारह नॉटिकल माइल्स, है ना। हाँ, और जो होता है कॉन्टैगुअस जोन, ये होता है कि चौबीस नॉटिकल माइल्स होता है ना, तो ये थोड़ा अलग होता है। वेयर गवर्नमेंट ज्यूरिसडिक्शन है ना कि sorry where incident took place, जहाँ पर ये घटना हुई, वॉज सोलली, जो कि पूरी तरह से क्या था, इन यूनियन गवर्नमेंट ज्यूरिसडिक्शन, जो कि यूनियन गवर्नमेंट के ज्यूरिसडिक्शन में था, है ना, कि भारत के ज्यूरिसडिक्शन में था, क्षेत्राधिकार में था। हावेवर, हालांकि आगे बता रहे one N I A, N I A national investigation agency जो है, इन्वोक्ड, शुरू किया, लागू किया क्या, एस्ट्रिंजेंट एंटी पायरेसी लॉ, है ना, इनके खिलाफ एक एंटी पायरेसी सख्त, एस्ट्रिंजेंट का मतलब सख्त जो एंटी पायरेसी लॉ लगाया इनके खिलाफ, है ना। The suppression of unlawful act, है ना, कि against safety of marine navigation and fixed platforms to continental shelf act, है ना, जो इन्होंने फिट किया इनके खिलाफ दो हज़ार दो, जो शुरू हुआ है दो हज़ार दो में, है ना, कॉन्टिनेंटल शेल्फ एक्ट जो शुरू हुआ था। It was received with concentration, है ना, कॉन्स्टरनेशन, कॉन्स्टरनेशन का मतलब एकदम चिंता का विषय बन गया, कहाँ पर, इटली में, है ना। कह रहे हैं कि क्यों, जब इनके खिलाफ जब प्रोसीडिंग चालू हुई तो इटली में एक तरह से भय व्याप्त हो गया कि मतलब लोग परेशान हो गए कि क्या इनको भी फांसी ना दे दी जाए, क्योंकि इटली में फांसी का प्रावधान नहीं है, डेथ पेनल्टी का प्रावधान नहीं है। European nations objected to the trial taking place under the law, है ना, कि जिस कानून के तहत इनके, इनके, इनका ट्रायल चल रहा था उसका ऑब्जेक्शन, उसके ऊपर ऑब्जेक्शन जताया गया, है ना, कि बोला गया कि ये सही नहीं है। और प्रोसीडिंग आगे बता रहे हैं provided for the death penalty, मतलब कि इनको मृत्यु दंड दिया जाता है इसके खिलाफ, है ना, इसके खिलाफ इटाली लोग के लोगों ने रिएक्ट किया। The provisions of the act were dropped, मतलब कि जो प्रोविजंस थे, प्रावधान थे एक्ट के, वो हटा दिए गए, ड्रॉप्ड कर दिए गए। But this led to significant delay, और इसकी वजह से क्या हो गई, देर हो गई in prosecuting the matter, matter को सुलझाने में। और लेसन इज, इज दैट, है ना, कि अब पूरे का जो निचोड़ है कहना चाहते हैं वो ये है that such incidents should be dealt with combination of legally sustainable steps and diplomatic efforts to find early resolution. कह रहे कि इस तरह इस हम जो घटना हुई इससे हम शिक्षा ये ले सकते हैं कि इस तरह के निर्णय घटनाओं में हमको डील करना चाहिए, किसके कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन के साथ लीगल स्टेप भी लिए जाएं और साथ में डिप्लोमेटिक स्टेप भी लिए जाएं, है ना, प्रयास किया जाए। डिप्लोमेटिक मतलब कि जो राजनयिक है, राजनैतिक स्टेप्स हैं उनको लिया जाए टू फाइंड, प्राप्त करने के लिए क्या, अर्ली रेजोल्यूशंस की हमको समाधान जल्दी से जल्दी मिल जाए, है ना। तो ये पूरा डिटेल वे में लिखा गया था क्या, है ना, कि आज का हमारा editorial जो हमने पढ़ा थोड़ा सा लंबा हो गया, तो मीन्स चलिए यहीं पर आज ख़त्म करते हैं, है ना। ये हमारे वीडियो का अंत, और हम नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे फिर से। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, है ना। वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कर सकते हैं, जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। So bye bye, take care.